किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, बहुत से किसान भाइयों ने गेहूं की बुआई कर ली है, लेकिन गेहूं की बुआई का सही समय निकल चुका है। अब समय चल गया है गेहूं की पछेती बुआई का। कुछ किसान भाइयों ने अपने गन्ने की फसल काट करके गेहूं की बुआई कर ली है, लेकिन कुछ किसान भाई ऐसे हैं जिनका गन्ना खत्म होने में अभी 10 से 15 दिन लग जाएंगे। तो किसान भाइयों, आज आपके लिए एक ऐसी वैरायटी लेके आई है जिसकी बुआई आप 15 दिसंबर तक भी यदि करेंगे तब भी आप अपनी गेहूं की फसल से एक बहुत ही शानदार उत्पादन ले सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी का नाम आपको बताया जाएगा, इस वैरायटी की पूरी डिटेल आपको वीडियो में मिल जाएगी। साथ ही यह भी बताया जाएगा कि आप इस समय पर एच डी उनतीस सड़सठ की बुआई करें या फिर इस वैरायटी की बुआई करें, आपको दोनों में से कौन सी वैरायटी एक अच्छा उत्पादन निकाल करके देगी। तो किसान भाइयों, आप वीडियो को पूरा देखिएगा और किसान भाइयों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो किसान भाइयों, पहले बात करते हैं इस वैरायटी के बारे में। इस वैरायटी का नाम है एच डी तीस छियासी। किसान भाइयों, यदि इसकी बुआई की बात करें तो आप इसकी बुआई अगेती भी कर सकते हैं और पछेती भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी की बुआई आप यदि 15 दिसंबर तक भी करते हैं तब भी आप अपनी गेहूं की फसल से अगेती फसल की तरह ही एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही शानदार उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाइयों, यदि आप इसकी बुआई करते हैं तो आपको बीज की मात्रा 50 किलोग्राम से लेकर 55 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी होगी। इसके जो पौधे की हाइट होती है वह छियानवे सेंटीमीटर तक हो सकती है। यह वैरायटी मात्र एक सौ छप्पन दिन में पक करके तैयार हो जाती है और आपको इसमें पूरी फसल में चार से पाँच सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। किसान भाइयों, इस वैरायटी का दाना मोटा होता है, उसमें ज़्यादा वजन बनता है, जिस कारण से हमारी गेहूं की फसल से एक अच्छा उत्पादन देखने को मिलता है। किसान भाइयों, इसकी यदि खाने की बात करें तो इसके जो रोटी बनती है वह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और उसमें प्रोटीन की बहुत ज़्यादा मात्रा देखने को मिलती है। किसान भाइयों, यह वैरायटी पीला रतुआ, भूरा रतुआ, इन सभी रोगों से सहनशील बनाई गई है। आपको इस वैरायटी में किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, इस वैरायटी की बुआई आप पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, इन सभी राज्यों में कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि हमें एच डी तीस छियासी कितना उत्पादन निकाल करके दे सकती है। किसान भाइयों, आपको एक यहाँ पर विशेष ध्यान देना है कि कोई भी वैरायटी किसी भी प्रकार का कोई भी ज़्यादा उत्पादन निकाल करके नहीं देती है। केवल वैरायटी की जो क्वालिटी होती है वह होती है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को देखने में, या फिर उसके दाने का जो आकार है, उसके जो दाने का साइज है वह कितना ज़्यादा है और कितना कम है। किसान भाइयों, आप यदि अच्छे से मेहनत करते हैं, अच्छे से सही समय पर खाद डालते हैं, सही समय पर अपने खेत में पानी देते हैं, तो आप एक अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। यदि आप अपनी फसल में सही समय पर खाद नहीं डालते, सही समय पर पानी नहीं देते, जब किसान भाइयों आप एक अच्छी पैदावार नहीं ले पाएंगे। किसान भाइयों, यदि इसकी औसतन पैदावार की बात करें, यदि आप नॉर्मल पैदावार अपनी फसल से लेना चाहते हैं तो आपको यह 22 से 24 क्विंटल तक उत्पादन निकाल करके दे सकती है। यदि आप इसमें अच्छे से खाद, अच्छे से पानी और सही समय पर सभी कार्य करते हैं तो आप इसकी जो पैदावार है वह 30 क्विंटल प्रति एकड़ तक भी ले सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि हमें एच डी उनतीस सड़सठ की बुआई करनी चाहिए या फिर एच डी तीस छियासी की बुआई करनी चाहिए। किसान भाइयों, यदि आप 25 नवंबर तक अपने गेहूं की बुआई कर देते हैं तो आप एच डी उनतीस सड़सठ की बुआई कर सकते हैं, लेकिन यदि आप 25 नवंबर के बाद अपने गेहूं की बुआई करते हैं तो आपको एच डी उनतीस सड़सठ का उपयोग नहीं करना है। तो उस समय पर आपको एच डी तीस छियासी वैरायटी है इसका उपयोग ही करना, क्योंकि किसान भाइयों यदि आप एच डी उनतीस सड़सठ गेहूँ की बुआई December में कर देते हैं तो वह आपको ज़्यादा अच्छा उत्पादन निकाल करके नहीं देगी, लेकिन यदि एच डी तीस छियासी की बुआई करते हैं तो एच डी तीस छियासी आपको एक बहुत ही शानदार उत्पादन निकाल करके दे सकती है। किसान भाइयों, एच डी उनतीस सड़सठ के बारे में संपूर्ण जानकारी मैंने पहले ही अपने यूट्यूब चैनल पर दे रखी है। यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी, साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।